तो हेलो गाज आज की विडियां बनाने वाले है एक सिंपल सा फ्लाइंग टोई सो इसको बनाने करें यहां मैंने एक पेपर ले लिया जिसकी लंबाई 12 सेंटीमेटर है और चोड़ाई 5 सेंटीमेटर है सुम मैं इसको हाफ फोल्ड कर लूँगा कुछ इस टाइब से और मैं इसको खोल लूगा इसको कोलने के बाद जहां तक हमारी यह लाइन आईय है वहां तक मैं इसको बिल्कुल सेंट्ट १ारह से भी फोल्ड कर दूँगा इसको फोल्ड करने के बाद जो मारी यह वाली लाइन हाई है वहां से मैं इसको कट कर लूँगा उपर की तरफ से सो मैं इसको कट करने के लिए स्केल का यूज कर रहा हूं यहां lot इसको कट करने के बाद ही हमारा कुछ कूछ exact से दीघेगा सो अब मैं इसको इस टाइप से रखूँँगा और नीचे थोड़ा सा स्पेस देते हुए मैं यहांब दोनौस साइडसे कट लगाऊंगा थोड़ा सा इस तरफ से वो थोड़ा सा उस तरफ से सो मैं इसको फोल्ड कर लूँगा इसको फोल्ड करने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा और स्पेस दूँगा और यहाँ पर मैं फिर से कट लगाँगा और इसको फोल्ड कर लूँगा कि इसको करने के बाद मैं इसके जो विंग्स हैं इसको थोड़ा आगे की सिर्फ नोंग और दूसरा है उसको पीछे की सिंपल सा फ्लाइंग टोय तो जल्दी से इसको ट्राइ गट्राइ इसको ट्राइ करने के लिए हैं पर मैं इसको कुछ इस टाइप से पकड़ूंगा और यहां पर छोड़ दूँगा सो यहां पर आपने यहां पर आपने देखा कितनी अच्छे से हमारा फ्लाइंग टोई जो है फ्लाइ हुआ सो आप इसको जरूर से ट्राइ करेगा